जय माता दी दोस्तों, Puja Shakti चैनल में आप सभी मेरे भाइयों और बहनों का बहुत बहुत स्वागत है। आज जिस नए विषय पर हम चर्चा करेंगे वो है बुद्ध Purnima 2020, यानी कि जो Purnima 7 मई को आने वाली है। आप सभी जानते हैं कि कितनी बड़ी Purnima होगी ये इस बार की। तो इस स्पेशल Purnima को बुद्ध Purnima के नाम से जाना जाता है। सबसे पहले तिथियां जान लेते हैं। बुद्ध Purnima की तिथि 6 मई 2020 के दिन बुधवार से शुरू होकर जो शाम का समय रहेगा सात बजकर चालीस मिनट से ये Purnima शुरू हो जाएगी तथा Purnima तिथि की समाप्ति जो है 7 मई 2020 दिन गुरुवार को शाम चार बजकर चौदह मिनट तक रहेगी। तो ये जो Purnima है ये बहुत ख़ास है। अगर आप अपने घर में लक्ष्मी देवी का आगमन चाहते हैं तो आपको बुद्ध Purnima के दिन जो है बहुत ज़्यादा अपने घर की साफ़ सफाई कर लेनी चाहिए, क्योंकि ये जो है दुर्लभ मौका है अपनी किस्मत को चमकाने के लिए। शास्त्रों के अनुसार जो है Purnima माँ लक्ष्मी और भगवान विष्णु का दिन होता है और ऐसा भी कहा जाता है कि Purnima के दिन साक्षात महालक्ष्मी जो है पृथ्वी पर आती हैं तथा देखती हैं कि कौन पूजा पाठ में इस वक्त लगा हुआ है या किसके घर में बहुत ज़्यादा साफ़ सफाई है, कौन धर्म कर्म के कार्य कर रहा है। जो व्यक्ति Purnima के दिन अपने घर की सफाइयाँ करता है, धर्म कर्म के कार्य करता है, उसके जीवन में कभी भी दरिद्रता नहीं आती है। इस बार Purnima को खास इसीलिए माना गया है क्योंकि भगवान बुद्ध के अवतार का दिन भी इसी दिन हुआ था। विष्णु जी के दशावतार में नौवां जो माना जाता है। वैशाख माह की Purnima वैसे तो बहुत खास मानी जाती है। इस दिन लक्ष्मी जी का आगमन होता है। ज्योतिषों में भी ऐसे कई उपाय बताए गए हैं जिन्हें करके आप अपने जीवन में जो है इस दुर्लभ मौके का फ़ायदा उठा सकते हैं। हमें जो है Purnima पे कई बातों का ध्यान रखना चाहिए, जैसे कि हमें घर की साफ़ सफाई करनी चाहिए। इस दिन जो है जल्दी उठ जाना चाहिए तथा स्नान आदि करके साफ़ कपड़े पहन लेने चाहिए। इसके साथ में हल्दी से कैसे आप उपाय करेंगे इस दिन, तो आपके घर की जो हल्दी होती है जिसमें से आप भोजन बनाते हैं, आपको वही हल्दी लेनी है, परंतु वो साफ़ होनी चाहिए, उसमें किसी भी प्रकार का नमक या मिर्ची नहीं मिला होना चाहिए। अगर आप जो रेगुलर डब्बा यूज़ करते हैं वो गंदा हो गया, जैसे उसमें शक कई बार जो होते हैं मिर्ची के दाने मिल जाते हैं, जीरा मिल जाता है, तो आप जहाँ पर बहुत ज़्यादा हल्दी भर के रखते हैं, जैसे जो मेन डब्बा होता है उसी में से निकाल निकाल कर आप हल्दी को यूज़ करते हैं, तो उस मेन डब्बे में से आपको जो है हल्दी लेनी है इस उपाय के लिए। स्टील की कटोरी में आपको जो है हल्दी को घोल लेना है और उसमें थोड़ा सा गंगा जल मिला देना है। अगर गंगा जल आपके घर में नहीं है तो आप थोड़ा सा शुद्ध जल भी मिला सकते हैं, परंतु कोशिश कीजिए गंगा जल या पवित्र नदी का कोई जल हो तो बहुत शुभ रहेगा। इसके बाद घर की साफ सफाई करके पूजा पाठ करके आप लक्ष्मी जी की स्तुति करें या लक्ष्मी जी की आरती जो है कपूर जलाकर और उस पर दो लौंग रखकर जला दें। इसके बाद घर में सुगंधित अगरबत्ती जो कि पाँच होगी, आप गुलाब की या फिर चंदन की अगरबत्ती ले सकते हैं। और इस दिन घर में कलेश का वातावरण नहीं होना चाहिए, इस बात का भी आप सभी को ध्यान रखना है। अगर सुबह सवेरे आपके पास समय हो तो माता लक्ष्मी के लिए साबूदाने की खीर बनाएं, अन्यथा शाम के समय आपको खीर ज़रूर बनानी है, या तो चावलों की खीर बना लें या साबूदाने की खीर बना लें, जैसा आपके पास उस समय पर चीज़ें अवेलेबल हों। परंतु अगर साबूदाना होता है तो अति उत्तम रहेगा। इसके बाद सुबह सवेरे के समय स्नान आदि पूजा पाठ करने के बाद घर के मुख्य द्वार पर आपको जो है स्वास्तिक का चिन्ह बनाना है। स्वास्तिक कैसे बनाना है मैं अपने काफ़ी वीडियोस में बना बता चुकी हूँ, तो कृपया उसे देखिए। आपको कटा हुआ स्वास्तिक नहीं बनाना है, पूर्ण रूप से जो आ, साबुत सा, स्वास्तिक होता है उसे ही बनाना है। स्थायी स्वास्तिक जिसे माना जाता है वही बनाना है। जब हम बीच में से काट कर स्वास्तिक बनाते हैं तो इस शुभ चिन्ह का जो है कहीं ना कहीं नेगेटिविटी इसमें आने लगती है। तो सबसे पहले आपको ये करना है, अगर आप आ, यूनिट्स में रहते हैं या फ्लैट्स में रहते हैं तो अपनी यूनिट के मुख्य द्वार पर बना लीजिए। और अगर गैलरी आपकी काफ़ी खुली है तो कोशिश करें कि गैलरी में भी आपको जो है स्वास्तिक का चिन्ह हल्दी से ही बनाना है, जिससे कि आपके घर में चारों दिशाओं से जो है पॉजिटिविटी आने लगे। माता लक्ष्मी की तस्वीर अगर आपने उत्तर दिशा की ओर रखी है तो उत्तर दिशा की दीवार पर भी आपको एक स्वास्तिक हल्दी से बना लेना है। हल्दी का महत्व क्योंकि हिंदू धर्मशास्त्र में बहुत गहरा बताया गया है, हल्दी जो होती है काफ़ी पवित्र मानी जाती है। केवल हल्दी के स्नान करने मत मात्र से ही जो मनुष्य का शरीर होता है वो काफ़ी शुद्ध हो जाता है। और अगर स्पेशली जो महिलाएं जिन पर जैसे पति प्रेम नहीं मिलता है जिन्हें, या फिर जिन्हें विवाह बंधन नहीं मिल पा रहे हैं इस समय पर, तो उन्हें भी अपने दोनों हाथों पर हल्दी जो है स्वास्तिक का चिन्ह बनाकर पूरा दिन रखना है, वो भी बहुत शुभ रहता है। इसके साथ ही आप जानते होंगे क्योंकि ये तिथि काफ़ी दुर्लभ है, तो समुद्र मंथन में जो मंदराचल पर्वत है अपनी पीठ पर धारण करने के लिए भगवान श्री विष्णु ने वैशाख purnima के दिन ही कच्छप यानी कछुए का अवतार लिया था। इसीलिए धार्मिक शास्त्रों के अनुसार ये एक बहुत ही पुण्य दिन है, महान दिन है। तो इस दिन अपने घर में आप एक कछुए की स्थापना भी कर सकते हैं। कछुआ जो हो स्फटिक का होना चाहिए, क्योंकि धर्मशास्त्रों में स्फटिक का कछुआ जो है केवल वही पुण्यों की प्राप्ति करवाता है, धन के मार्ग खोलता है। कछुए की आप एक आकृति अपने घर में रख सकते हैं तथा इस पर भी आपको स्वास्तिक से जो है हल्दी से स्वास्तिक का चिन्ह बनाना है। purnima के दिन आप हनुमान जी को भी जो है चमेली के तेल या चोला को जो है अर्पण कर सकते हैं। प्रसाद स्वरूप गुड़ के या चने का भोग भी आपको लगाना चाहिए। बुद्ध purnima के ये उपाय भी आपके जीवन में कष्टों को हरते हैं। अगर मुकदमेबाजी चल रही है या आप पर सरकार की तरफ से कोई ऐसी परेशानी आ रही है तो वो भी समाप्त होगी। purnima की संध्या पर जो है हमें पीपल के पेड़ के नीचे गाय के शुद्ध घी का दीपक ज़रूर जलाना चाहिए। ये दीपक भी जो है आपके धन के मार्गों को खोलता है। वहीं अन्न की अन्य धन की जो देवी महालक्ष्मी है, इन्हें भी अत्यंत प्रसन्न करने वाला होता है। घी का दीपक जो होता है अपने घर में भी आप जलाएं और गाय के घी का दीपक ही आपको जलाना है। इसमें आप जो है एक छोटी हरी इलायची रख दें तथा अगर आपके घर में केसर हो तो केसर के थोड़े से दाने भी आप इस दीपक में रख सकते हैं, जिससे कि आपके घर में जो है सौभाग्य समृद्धि बढ़ने लगे। साथ ही साथ अगर आपके ऊपर शनि की महादशा चल रही है या ढैया चल रही है, शनि की साढ़े साती का प्रभाव है, तो सुबह पीपल के पेड़ पर जो है आप जल अर्पण करें। साथ ही साथ शनि देवता से अपने किए हुए सभी पापों के लिए क्षमा याचना मांगे, एक सरसों के तेल का दीपक जलाएं तथा विनती करें कि शनि देव जो है आप पर साक्षात कृपा दृष्टि बनाएं। अगर इस दिन व्यक्ति श्रद्धा से ज़रूरतमंदों को भोजन का दान करता है, जैसे कि आप खाने का दान करते थे, ज़रूरतमंदों को अनाज का दान करते हैं, तब भी आपके जीवन में जो है अन्य धन की कभी कमी नहीं होती। क्योंकि कहा जाता है बुद्ध Purnima जो होती है इस दिन पांच ज़रूरतमंदों को अगर आप दान करते हैं तो आपके जीवन में कभी भी आपको धन की कमी नहीं आती है। मंदिरों में, पार्कों में, अपने घर की छतों पर आप जो है पक्षियों की पानी की व्यवस्था भी कर सकते हैं या उन्हें जो है भोजन भी दे सकते हैं अगर आप कहीं जा नहीं सकते हैं। अगर आपके घर में मछलियां हैं या कबूतर आते हैं या घर के आसपास जो पालतू डॉग्स वगैरह होते हैं उन्हें भी आप रोटी देकर अपने घर में जो है बहुत सारी चीज़ों का आगमन शुरू कर सकते हैं। इस दिन ख़ास तौर पर चंद्रदेव की पूजा आराधना करना भी बहुत ज़्यादा शुभ मानी जाती है, जिससे कि पैसे की तंगी नहीं आती है। इस दिन हमें जो है जब भी हम जैसे अर्घ दें चंद्रदेव को तो कच्चे दूध में थोड़ा सा जल मिलाकर ही देना चाहिए, जिससे कि आपके जीवन में जो चंद्रमा है वो भी सभी प्रकार से शुभताएं देने लग जाए, मानसिक चिंताएं जाए जो है दूर चली जाए, क्योंकि चंद्र आपके मानसिकता का कारण होता है। और जब आप चंद्रदेव को Purnima के दिन प्रसन्न कर लेते हैं तो जीवन में आपको कभी भी जो है मानसिक चिंताएं, डिप्रेशन का सामना नहीं करना पड़ता है। वैशाख Purnima के दिन ब्राह्मणों को दान करने का भी विशेष महत्व बताया गया है। इस दिन पाँच या सात ब्राह्मणों को सत्तू, चीनी, गुड़ और तिल का दान हमें ज़रूर करना चाहिए। साथ ही चाहे मन चाहा फल जिसे आप बहुत पसंद करते हैं उस फल का दान भी हमें करना चाहिए। फलों का दान करने से आपके जीवन में उत्तम फलों की प्राप्ति आपको मिलती है। कहते हैं वैशाख Purnima के दिन भगवान विष्णु के मंदिर में तिल, देसी घी और शक्कर का दान करने से जातक की हर इच्छा, जीवन में कोई भी इच्छा हो, धन से लेकर नौकरी से लेकर प्यार से लेकर, अगर आपके आपसी रिश्ते हैं या ज़मीनी सुख अगर प्राप्त करना चाहते हैं, खुद का घर बनाना चाहते हैं, हर इच्छा, मैं यहाँ पे फिर से रिपीट करूँगी, जातक की हर इच्छा पूरी होती है। वो जो मांग लेता है उसे फल स्वरूप वो इच्छा ज़रूर मिलती है। ख़ास तौर पर विष्णु देव को अगर प्रसन्न किया जाए तो व्यक्ति को सोने का सुख बहुत मिलता है, क्योंकि विष्णु जी की आराधना के बाद व्यक्ति के जीवन में जो सोना, गोल्ड होता है उसकी काफ़ी योग बनते हैं और विष्णु जी को प्रसन्न अगर आपने कर लिया तो आपके जीवन में सोने की कभी कमी नहीं होगी। कहा जाता है इस दिन पवित्र नदी गंगा जी में स्नान करने से कई जन्मों के पाप और दोष मिट जाते हैं। परंतु अगर हम घर बाहर रहते हैं, विदेशों में रहते हैं या गंगा तट के समीप नहीं रहते हैं, तो हर घर में जो है गंगा जल का स्थान ज़रूर होना चाहिए। अगर आपने अपने घर में शिव जी को स्थापित किया है तो आपके घर में गंगा जल ज़रूर होना चाहिए, अनिवार्य होता है। तो जब भी शुभ अवसर पड़ता है तो आप एक बॉटल जो है अपने घर के मंदिर में रखें और एक बॉटल जो है या एक घड़ा जो होता है इसे अलग से रखें। जब भी शुभ तिथियां आती हैं, साल भर में कोई भी तिथि आए, दिवाली, होली या नाग पंचमी आती है, हमारे जीवन में जब लक्ष्मी जी की पूर्णिमाएं आती हैं, जैसे अभी बुद्ध Purnima का दिन पड़ रहा है, या कोई भी शुभ तिथि आती है, तब उसमें से गंगा जल निकाल कर अपने स्नान के पानी में मिलाकर हमें गंगा जल से स्नान ज़रूर करना चाहिए, जिससे कि जो भी नेगेटिविटी या जो भी ऊर्जा हमारे जीवन में आने लगती हैं वो धीरे धीरे ख़त्म होने लगती हैं। साथ ही साथ हर व्यक्ति को पूजा के बाद गंगा जल से तिलक अपने माथे पर ज़रूर करना चाहिए, जिससे दिन भर उसे जो है ऊर्जा की प्राप्ति होती है। ख़ासतौर पर महिलाओं को मैं कहूँगी, जो महिलाएं बहुत ज़्यादा डिप्रेशन की शिकार रहती हैं, जो महिलाएं अपने जीवन में बहुत ज़्यादा दुख का अनुभव करती हैं, जिन्हें लगता है कि उनके उनके झगड़े बहुत ज़्यादा होते हैं या कोई उनकी बात नहीं सुनता है घर में, परिवार में, या उनको बहुत ज़्यादा दुखी करते हैं लोग, तो इससे क्या होगा, जब आप भाग्य पे गंगा जल को लगाते हैं तो साक्षात शिव जी का आशीर्वाद तो प्राप्त होता है, मानसिक चिंताएं दूर होती है, और जब अगर शिव जी का आशीर्वाद आपको प्राप्त हो गया तो आपको जीवन में शांति अपने आप ही मिलने लगती है। तो भाइयों और बहनों, आज अपनी वाणी को यहीं विराम देते हुए मैं आशा करती हूँ हल्दी से आप जो है बुद्ध Purnima 7 May 2020 को अपने भाग्य के द्वार ज़रूर खोलेंगे। आपको स्वास्तिक का चिन्ह ज़रूर बनाना है, क्योंकि अगर स्वास्तिक का चिन्ह आप हल्दी से बना लेते हैं तो आपके घर के अंदर किसी भी प्रकार की बाधा या अगर कर्जे की स्थिति हो गई है, एकदम से जॉब रुक गई है, या एकदम से आपके जीवन में पैसे का रुकाव आया, जैसे सडनली जो पैसा रुक जाता है एकदम से, वो चीज़ें जो है समाप्त होंगी और आपके घर में पॉजिटिविटी बहुत आने लगेगी। अगर घर के आसपास आम का कहीं वृक्ष अभी अब इस समय पर आपको मिल जाता है तो आम के वृक्ष का जो, आम के पत्तों का जो तोरण होता है आप वो भी लगा सकते हैं, उससे भी जो है आपके घर में बहुत पॉजिटिविटी रहती है। ये तो आप उपाय जो आम के पत्तों वाला है ये आप हर हफ्ते कर सकते हैं, ताकि आपके घर में जो है पॉजिटिविटी बनी रहे और जो जितनी भी नेगेटिविटी है वो घर के बाहर ही रहे और घर के अंदर किसी भी प्रकार की बाधाएं प्रवेश ना कर सकें। तो भाइयों और बहनों, आज अपनी वाणी को यहीं विराम देते हुए मैं आशा करती हूँ आज का वीडियो आप सभी को बहुत पसंद आया होगा। हम फिर मिलेंगे किसी नए विषय पर चर्चा करते हुए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद मुझे सुनने के लिए। धन्यवाद दोस्तों।